तो आज हम ऐसी चटपटी सी चाट बनाने वाले हैं जिसे खाके आपको गिल्ट नहीं होगा बल्कि उल्टा बेनेफिट करेगी आपकी बॉड़ी को और उस चटपटी चाट को चटपटा बनाने के लिए बनाएंगे एक अमेजिंग सा ड्रेसिंग भी चलिए देखते हैं तो आपने कई बार अपनी दादी नानी से सुना होगा कि हमें सिंग दाना जो है वो खाना चाहिए बहुत अच्छा होता है एल्ट के लिए इसका ओल भी बहुत बेनिफिशल होता है लेकिन इसको खाने का कुछ एक स्पैसिफिक तरीका है जिसे अगर आप यूज करें तो आप इसे डेली यूज में ले सकते हैं तो यहां पर हमने क्या किया है एक बोल हमने सिंग दाने लिए हैं कच्छे और इसे रात भर के लिए भीगो दिया है अब जब ये रात भर के लिए जब भीग जाएंगे तो इसमें जो पित होता है वो हट जाता है ऐस करना है next morning हमें क्या करना है हल्दी और नमक के साथ इसे बॉयल करना है पानी के साथ तो चलिए अब अम इसे बॉयल कर देते हैं बॉयल करने से पहले 10 मिनिट इसे चोड़ दीजिए ताकि नमक और हल्दी अच्छे से सिंग डानों के साथ मिल जाए अब जब तक यह बॉयल हो बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर अगर आप इसे प्रेशर कूग करना चाहें तो प्रेशर कूग भी कर सकते हैं तीन विसल तक अब हम बना लेते हैं ड्रेसिंग तो यहां पर मैने लिया है तंदूरी मेयो उसके साथ मैं मैं ले रही हूं मिक्स हर्ब्स एक चम्मत जि इसके साथ आप और भी जो चीजें कुछ एड़ करना चाहें तो कर सकते हैं जैसे की नीबू अगरा तो वो भी आप इसी स्टेज पर मिला सकते हैं नहीं तो फिर हम बाद में एड़ करेंगे तो यहां पर चेक कर लेते हैं कि सिंगदाने जो हैं वो बॉयल हुए हैं या नह अच्छा नहीं लगेगा तो यह देखें यहां पर यह पॉफेक्ट बॉयल हुचुके हैं हमारे सिंगदाने और चलिए एक ले लेते हैं बोल और उस बोल में हम डालेंगे बॉयल पीनट्स और उसके साथ हम कुछ चीजे एड़ करेंगे जैसे की टमाटर वगरा तो जो भी चीजे हषे घीशось हेल्दी हो वह हम एड़ करेंगे जैसे की प्याज हो गयए ककड़ी हो गई जितना आपको चाहिए जितनी मातरा में चाहिए उतना हम अड़ करेंगे वेजटीबल्स उसके साथ में हम लेंगे हरी मिर्ची और यहार में ले रही हूं क्युमीन पाउडर ज पाउडर इसे चटपटा टेस्ट देने के लिए काली मिर्ची का पाउडर और इसके साथ काला नमक भी लेंगे जो कि हम बिल्कुल ही स्वादा नुसार लेंगे इन सबी चीज़ों को हम पहले ऐसे ही मिक्स करेंगे और उसके बाद में अगर आप इसमें चाहिए तो ओलिव्स भी आड़ कर सकते हैं, बहुत धी अच्छा टेस्ट देता है, अनार के दाने भी आड़ किये जा सकते हैं इसमें, हम यहाँ पर धन्या आड़ करेंगे इसमें और साथ ही हम इसमें निंबू आड़ करेंगे, ताकि इसकी एक फेशनेस जो है वो बरकरार रहें, अब लास्ट मे जब हम इसे खाने ही वाले हों तब हम इसके अंदर अड़ करेंगे दो टेबल स्पून भरके जो ड्रेसिंग हमने बनाया था वो हेल्दी भी है और अगर आप मेयो नहीं खाना चाहते हैं तो आप हंकर्ड भी इस्तिमाल कर सकते हैं मेयो की जगे पे और बन गया हमारा इसी चाट जो हेल्दी वे में भी खाई जा सकती है इंग्रीडियन्स चेक कर लीजे मैं जल्दी मिलती हूँ तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें बाबाई